Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, as you know Nishtha training program is going on और दोस्तों यह ट्रेनिंग प्रोग्राम भारत के सभी राज्यों में चल रहा है और किसी राज्यों में कोई मॉड्यूल, किसी राज्यों में कोई मॉड्यूल और किसी राज्यों में कोई मॉड्यूल, यानी हर राज्यों में अलग अलग टाइप के मॉड्यूल चल रहे हैं। तो इस बात को नज़र में रखते हुए, इस बात को ध्यान में रखते हुए मैं इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं मॉड्यूल 4, 5, 6 की प्रश्नोत्तरी एक साथ, यानी तीनों मॉड्यूल को प्रश्नोत्तरी एक साथ है और यह सभी हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स के लिए है, जो सभी छह राज्य हैं उनके लिए यह जरूरी है। जैसे बिहार है, झारखंड है, उत्तराखंड है, मध्य प्रदेश है, राजस्थान है, उत्तर प्रदेश है, इन सभी राज्यों के लिए यह प्रश्नोत्तरी काम करेगी। तो दोस्तों जो है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और इसे दूसरे मित्रों को शेयर भी कीजिएगा। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए हम शुरू करते हैं। पहले मॉड्यूल चार, फिर मॉड्यूल पाँच, उसके बाद मॉड्यूल छः की प्रश्नोत्तरी, और आप वीडियो पर बने रहिए। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, पहले मॉड्यूल चार की प्रश्नोत्तरी आपके सामने प्रस्तुत है। पहला क्वेश्चन है, पुरुषत्व और स्त्रीत्व को संदर्भित करता है जेंडर, लिंग भेद, यौन सेक्स या पितृसत्तात्मकता। तो the right answer of this question is option first, gender. Now the next question is, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जेंडर मिथक नहीं है? पहचाने। मेंस्ट्रुएशन के दौरान लड़कियों को रसोई में प्रवेश नहीं करना चाहिए। लड़कों और लड़कियों के बीच जैविक अंतर उनकी संज्ञानात्मक क्षमताओं से संबंधित नहीं है। लड़के तर्कशील होते हैं और लड़कियां तर्कहीन होती हैं। लड़कों के लिए विज्ञान और तकनीक है। तो दोस्तों, इसमें जो सेकंड ऑप्शन है वो जेंडर मिथक नहीं है, ये बिल्कुल सत्य बात कही गई है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, आपकी स्क्रीन पर देख सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य लिंग भेद को नहीं दर्शाता है? शारदा अपना ज़्यादातर समय रसोई में खाना बनाने में बिताती है। शेफाली पर्वतारोही बनने के लिए प्रशिक्षण ले रही है। परिवार की रोटी कमाने वाला होने के कारण रोहित अपने परिवार के लिए सभी फैसले लेता है। बंटी और उसके दोस्त आमतौर पर टॉय कार और टॉय गन के साथ खेलते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर सेकंड, शेफाली पर्वतारोही बनने के लिए प्रशिक्षण ले रही है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा कथन लड़कियों महिलाओं के बारे में एक जेंडर स्टीरियोटाइप नहीं है? लड़कियों महिलाओं के पास नेतृत्व कौशल हैं और वे किसी भी पेशे में उत्कृष्टता प्राप्त कर सकती हैं। लड़कियां महिलाएं बातूनी होती हैं। लड़कियों महिलाओं को पतली और सुंदर होना चाहिए। लड़कियां महिलाएं खराब निर्णय लेने वाली होती हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर फर्स्ट, लड़कियों महिलाओं के पास नेतृत्व कौशल है और वे किसी भी पेशे में उत्कृष्टता प्राप्त कर सकती हैं।
अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही है? लड़के और लड़कियों के साथ बराबरी का व्यवहार किया जाना चाहिए। लड़कियों को स्कूल नहीं भेजा जाना चाहिए, वह शादी के लिए बनी है। लड़के लड़कियों से अधिक मेहनती होते हैं, महिलाओं का स्थान घर पर है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर वन, लड़के और लड़कियों के साथ बराबरी का व्यवहार किया जाना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए, क्या यह कथन सही है? राजनीति में सत्ता और अधिकार के पदों को संभालने में पुरुषों की तुलना में महिलाएँ कम सक्षम हैं। हाँ, महिलाएँ घर के काम करने के लिए अधिक अनुकूल हैं। हाँ, वे भावनात्मक रूप से कमजोर हैं और निर्णय लेने में सक्षम नहीं है। नहीं, वे सत्ता और अधिकार के पदों को संभालने में पुरुषों की तरह ही सक्षम है। हाँ, महिलाओं को जैविक रूप से कमजोर यौन सेक्स माना जाता है। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, नहीं, वह सत्ता और अधिकार के पदों को संभालने में पुरुषों की तरह ही सक्षम हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन लड़कों पुरुषों के बारे में एक जेंडर स्टीरियोटाइप नहीं है? लड़के पुरुष बेहतर चालक होते हैं, लड़कों पुरुषों को रोना नहीं चाहिए, लड़का पुरुष परिवार के पालन करता है, लड़के पुरुष बच्चा पैदा करने के साथ साथ खाना भी बना सकते हैं। तो यही इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, लड़के या पुरुष बच्चा पैदा करने के साथ साथ खाना भी बना सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा गुण लड़कों और लड़कियों दोनों के लिए सही है? भावुक, स्वतंत्र, मेहनती या सभी? तो यहाँ पर सभी आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, जेंडर के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? कोई भी नहीं, या जेंडर पुरुषों, महिलाओं और ट्रांसजेंडर के बीच जैविक अंतर को दर्शाता है। जेंडर समय, संबंध समय के साथ लोगों के विभिन्न समूहों के बीच भिन्न होते हैं। जेंडर महिलाओं, पुरुषों और ट्रांसजेंडर के बीच एक सामाजिक रूप से निर्मित अंतर है। तो कौन सा कथन सही नहीं है? यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, जेंडर पुरुषों, महिलाओं और ट्रांसजेंडर के बीच जैविक अंतर को दर्शाता है। जैविक नहीं बल्कि यह सामाजिक अंतर को दर्शाता है, इसलिए यह स्टेटमेंट सही नहीं है। अगला प्रश्न है, जेंडर और यौन सेक्स के बीच आवश्यक अंतर क्या है? यौन सेक्स एक जैविक अंतर है, जबकि जेंडर पुरुषों और महिलाओं के बीच एक सामाजिक रूप से निर्धारित अंतर है। जेंडर एक जैविक अंतर है, जबकि यौन सेक्स पुरुषों और महिलाओं के बीच सामाजिक रूप से निर्धारित अंतर है। जेंडर और यौन सेक्स में कोई अंतर नहीं है, कोई भी नहीं। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो पहला आंसर है ये राइट है आपका, यौन सेक्स एक जैविक अंतर है, जबकि जेंडर पुरुषों और महिलाओं के बीच एक सामाजिक रूप से निर्धारित अंतर है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि देखिए हमने टेन क्वेश्चन कर लिए और हमारा जो है स्कोर है टेन आउट ऑफ टेन। तो दोस्तों आप भी टेन आउट ऑफ टेन प्राप्त करें। अब आगे बढ़ते हैं हम कोर्स नंबर पाँच की तरफ।
हाँ तो दोस्तों, अब हम आ गए हैं कोर्स नंबर पाँच में, यानी जिसमें है आपका जो है शिक्षण अधिगम और आकलन में आईसीटी का प्रयोग। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है। ई सामग्री निर्माण के निःशुल्क एवं ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर मंच है। आरडीटीसी और open sort video editor H five P Scratch या सभी। तो यहाँ हम सभी ऑप्शन पर टिक लगाएँगे, सभी है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? फ्री माइंड और फ्री प्लेन माइंड मैपिंग के निःशुल्क शिक्षक सॉफ्टवेयर हैं जिनका इस्तेमाल विचारों और अवधारणाओं की चित्र के माध्यम से प्रस्तुतिकरण के लिए किया जाता है। स्टेर स्टेलेरियम, जियोजेब्रा, काल्जियम और एवोगाड्रो विशेष निःशुल्क और ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर हैं। Google Forms, Kahoot, Hot Potato और मेंटीमीटर आकलन के लिए ऑनलाइन टूल्स प्लेटफॉर्म है। Open sort video editor games और एनिमेशन बनाने के लिए फ्री ऑनलाइन प्रोग्राम सॉफ्टवेयर हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो है आपका यही ऑप्शन ठीक होगा, यही कथन सत्य नहीं है, लास्ट वाला फोर्थ। फिर आगे बढ़ते हैं, सभी शैक्षिक ई संसाधनों जैसे पाठ्य पुस्तकें, ऑडियो, वीडियो, पत्र पत्रिका और अन्य प्रिंट और नॉन प्रिंट किस्म के शैक्षिक ई संसाधन का प्रदर्शन और प्रसार। पूछ रहा है क्वेश्चन कि ई पाठशाला क्या है? हर समय और हर जगह पर निःशुल्क उपलब्ध सभी एक वेब पोर्टल या मोबाइल ऐप जो छात्रों, शिक्षकों, माता-पिता और शोधकर्ताओं के लिए शैक्षिक संसाधन उपलब्ध कराता है। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा सभी। फिर आगे बढ़ते हैं, एक फ्री और ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, स्वामित्व वाले सॉफ्टवेयर जिसे कॉपीराइट धारक से पुनः उपयोग और पुनर्वितरण की अनुमति की आवश्यकता होती है, जिसे उपयोग करने के लिए लाइसेंस की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकंड आपका ये राइट है। फिर आगे है, आईसीटी समय के शिक्षण के लिए विषय वस्तु विश्लेषण की क्या आवश्यकता है? विभिन्न आईसीटी उपकरणों का उपयोग करके शिक्षण दृष्टिकोण या विधियों की योजना, सीखने के परिणामों को प्राप्त करने, उनका आकलन करने के लिए उन अवधारणाओं पर जोर दें जहां आईसीटी को एकीकृत किया जा सकता है। आईसीटी उपकरणों का उपयोग करके कक्षा में विभिन्न गतिविधियों का आयोजन या फिर सभी। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है ये सभी। अगला प्रश्न दिख रहा है, ओपन एजुकेशनल रिसोर्स OER है। NROER सुलभ स्कूल विषय अवधारणा आधारित एक पुस्तकालय है जिसमें ऑडियो वीडियो सीखने की वस्तुएं, चित्र, प्रश्न बैंक, गतिविधियां, प्रस्तुतियां और जिन्हें डाउनलोड और साझा किया जा सकता है, जिन पर टिप्पणी की जा सकती है। अधिगम शिक्षण और मूल्यांकन के लिए उपयोगी स्वतंत्र रूप से उपलब्ध खुलेआम लाइसेंस प्राप्त सामग्री और मीडिया या सभी। तो यहाँ पर सभी आपका राइट आंसर है। फिर नेक्स्ट है, ई सामग्री क्या है? सूचना जो कि इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों, कंप्यूटर, संगणक, जाल तंत्र जैसे इंटरनेट द्वारा उपलब्ध कराई जाए, सभी या रिपोजिटरी और वेब पोर्टल जैसे N R O E R, ई पाठशाला, साक्षात ओलावाद से प्राप्त सामग्री या डिजिटल टेक्स्ट, चित्र, ऑडियो, वीडियो, एनिमेशन, इंटरैक्टिव और सिमुलेशन के रूप में सामग्री। तो यहाँ भी दोस्तों आपका राइट आंसर है सभी।
अगला है, आईसीटी कैसे अधिगम शिक्षण और मूल्यांकन में सहयोग करता है? श्रव्य दृश्य सहित बहुज्ञानेन्द्रिय ग्रहणशील रणनीति प्रदान करना जिससे अधिगम की वृद्धि होती है। अधिगम के साधनों का कहीं भी और कभी भी अधिगम का अवसर प्रदान करना। स्वयं निर्धारित गति से अधिगम और अवधारणा को निर्माण प्रोत्साहित करता है। या सभी तो यहाँ भी दोस्तों राइट आंसर है सभी। नेक्स्ट है, आईसीटी संबंधित नहीं है किससे? कल्पना, इमेजिन, पुनः प्राप्त, रिट्राइव, प्राप्त करना, रिसीव, सृजन, क्रिएशन। तो यहाँ पर आईसीटी कल्पना से रिलेटेड नहीं है। अगला प्रश्न है, अधिगम एवं शिक्षण के लिए आईसीटी क्यों महत्वपूर्ण है? गुणवत्ता में सुधार के लिए, शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए, पारंपरिक विधि में बदलाव के लिए या फिर सभी? तो यहाँ भी सभी आपका राइट आंसर है। इस तरह से दोस्तों हमने टेन क्वेश्चन जो है अटेम्प्ट किया और देखते हैं स्कोर क्या आता है। और देखिए यहाँ पर जो स्कोर है टेन आउट ऑफ टेन है। तो आपसे भी आशा करता हूँ कि आप, आप भी ten out of ten score प्राप्त करें। अब मैं चलता हूँ अगले मॉड्यूल में कला समेकित शिक्षा की ओर। हाँ तो दोस्तों अब हम आ गए हैं मॉड्यूल सिक्स कला समेकित शिक्षा में और इसका पहला क्वेश्चन आपके सामने है। समेकित शिक्षा निम्नलिखित में से किन क्षेत्रों के विकास में सहायक होती है? भावनात्मक क्षेत्र, मनोज्ञात्मक क्षेत्र, साइकोमोटर डोमेन या संज्ञात्मक क्षेत्र या सभी। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सभी। आगे बढ़ते हैं और देखिए ये आंसर भी बता रहे हैं, राइट है। नेक्स्ट करते हैं, अगला क्वेश्चन है, समेकित का अर्थ है विभिन्न पाठ्यक्रम क्षेत्रों के शिक्षण के साथ कला का संयोजन, कम से कम एक कला रूप के विषय का गहन ज्ञान, विज्ञान के अलावा अन्य विषयों के साथ कला का संयोजन, भाषा और सामाजिक अध्ययन के साथ कला का संयोजन। तो सोचिए दोस्तों यहाँ पर समेकित का अर्थ क्या है? विभिन्न पाठ्यक्रम क्षेत्रों के शिक्षण के साथ कला का संयोजन, हमारे हिसाब से ये आपका राइट आंसर है। और देखते हैं ये राइट है कि नहीं, आप बिल्कुल राइट है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी कला प्रदर्शन कला नहीं है? स्व अभिनय, नृत्य, संगीत या चित्रकला। तो दोस्तों यहाँ पर चित्रकला जो है ये आ, प्रदर्शन कला में चित्रकला नहीं आता है। देखते हैं राइट आंसर है, हाँ ये राइट है। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न आपके सामने है, कला समेकित शिक्षा में कला को किस संदर्भ में लिया गया है? शिक्षण शास्त्र का एक टूल, लोक कला, पारंगत कला, परीक्षा की एक पद्धति। तो यहाँ पर शिक्षण का एक टूल, शिक्षण शास्त्र का एक टूल के रूप में इसे लिया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये राइट है। कला समय की शिक्षा की गतिविधियों का वीडियो देखने के बाद कौन सी ध्वनियां उंगलियों से बनाई जा सकती हैं? हवा की ध्वनि, पानी की ध्वनि, आग की ध्वनि या बारिश की ध्वनि। तो दोस्तों बारिश की ध्वनि यहाँ पर राइट आंसर है। ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं।
गणित की विभिन्न अवधारणाएँ विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, अध्ययन और भाषा को समेकित अधिगम के ज़रिए प्रभाव प्रभावकारी ढंग से पढ़ाया जा सकता है। संभव नहीं है, सही, केवल एक अवधारणा में या गलत। ठीक है तो देखिए फिर से पढ़ लीजिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। गणित की विभिन्न अवधारणाएँ विज्ञान, सामाजिक अध्ययन और भाषा को समेकित अधिगम के ज़रिए प्रभावकारी ढंग से पढ़ाया जा सकता है। तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर आ, सही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए ये राइट है। और अगला आप देखते हैं, कला समेकित गतिविधियाँ इनमें से किस सिद्धांत पर आधारित हैं? सही उत्तर लिखना, अनुभव आधारित अधिगम, पाठ्य पुस्तक से नकल करना, रटकर याद करना। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा अनुभव आधारित अधिगम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है, कला रूपों के एकीकरण के माध्यम से शिक्षकों द्वारा मूल्यांकन नहीं किया जा सकता। गलत, संभव नहीं, सही, केवल एक अवधारणा में। तो ये स्टेटमेंट गलत कह रहे हैं, तो यहाँ गलत पर लगेगा। और आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं, कला समेकित शिक्षा के माध्यम से शिक्षक क्या विकसित कर सकेंगे? कला आधारित ऐतिहासिक परियोजनाएँ, अकादमिक परिणाम के लिए परीक्षा के संसाधन, का अनु का अनुलाभों के लिए विभिन्न गतिविधियां, कला प्रतियोगिता की भावना। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन जो है थ्री है, कला अनुलाभों के लिए गतिविधियां, ये आपका राइट आंसर है। ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है, विषय विशेष जरूरत वाले बच्चों सी डब्ल्यू एस एन को निम्न में से किसके माध्यम से आनंददायी अधिगम में लगाया जा सकता है? कला समय की शिक्षा, ऊँची आवाज़ में पढ़कर लिखने का अभ्यास करवाकर, पाठ को याद करवाकर। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, कला समय की शिक्षा के द्वारा। ठीक है दोस्तों, फिर देखते हैं, अब ये प्रश्नावली समाप्त हो रही है और हमारा स्कोर है टेन आउट ऑफ टेन। तो दोस्तों आपसे भी यही उम्मीद है और मेरा जो है आपके साथ जो है शुभकामनाएं भी हैं कि आप सभी मॉड्यूल्स में, सभी कोर्सेज में टेन आउट ऑफ टेन प्राप्त करें और अपने सर्विस बुक को जो है मेंटेन करें, उसका वजन बढ़ाएं, उसकी गरिमा बढ़ाएं। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए तथा दूसरे मित्रों को शेयर कीजिए। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।